जय श्री राम सभी भक्तों को जय माता की। फिर एक नई वीडियो के साथ आप सबके सामने हाजिर हो गए हैं और आज की जो हमारी वीडियो है इसमें आप बताइए कि क्या माँ काली को भी हम जो है गुरु धारण कर सकते हैं। बहुत सारे लोगों के मन में ये सवाल रहता है कि हमारी इष्ट, हमारी कुल देवी, हमारी जो है माँ काली के प्रति रुझान है और हम माँ काली को क्या गुरु धारण कर सकते हैं। तो आज की वीडियो जो है बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। अगर आपके दिल में भी जो है माँ काली को गुरु धारण करने की जो है मन में आ रही है तो अंत तक बने रहिए, तभी आपको सारी वीडियो समझ में आती है। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और अगर चैनल पे पहली बार ही देख रहे हैं तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, साथ में बेल आइकन है उसको प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले ही आपके फ़ोन में पहुँच जाए। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम जी।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। बाबा की असीम कृपा आपके परिवार में सदैव बनी रहे और मेरी माई जगत जननी माँ भवानी अम्ब की कृपा आपके घर में अन्नपूर्णा रूप में वास करे। जय माता की। मन में संदेह रहता है कई बार कई लोगों की, ये बात सच्चाई है कि माँ काली को हम अपना गुरु किस प्रकार से धारण करें। देखिए, आप इस बात से मत ये सोच के चलिए कि माँ काली जो है आपको मान लो आप उनकी पूजा कर रहे हो, आपकी कुल देवी हैं, और क्या उनको हम तामसिक भेंट से ही प्रसन्न किया जा सकता है, क्या सात्विक भेंट या सात्विक कोई उनके लिए कार्यक्रम नहीं है? तो ऐसा आपके मन में जो संदेह है उसको तो पहले हटा दीजिए। माँ तो माँ है और करुणामयी है, माँ की वो प्रचंड शक्ति है। मान लो कई बार ऐसी दुष्ट जो धरती पर उत्पन्न हुए हैं रक्त बीज जैसे, जब जब माँ ने ऐसा रूप धारण किया है माँ दुर्गा ने ही, माँ काली का, और माँ काली का जो रूप है अपने बच्चों के प्रति सदैव आशीर्वाद का बना रहता है। लेकिन बात यह होती है कि जब कोई माँ काली की पूजा तंत्र विद्या से उत्पन्न होती है और लेकिन वैदिक तरीके से अगर माँ काली को सिद्ध कर लिया जाए तो उसकी जो कृपा है आपकी सात पीढ़ियों पर सदैव बनी रहती है। माँ काली को अगर आप अपना गुरु बना रहे हो तो इस बात का याद रखना कि ये जरूरी नहीं है कि आप तामसिक हो गए। माँ काली को गुरु बनाने, अब क्या कई व्यक्ति ऐसे सोचते हैं कि माँ काली को हमने अपना गुरु धारण कर लिया तो हम जो माँ, हम क्या है मान लो बकरे की भेंट, मुर्गे की भेंट या इस प्रकार की, भैया ऐसा होता है वो शमशान मरघट काली का भेंट दी जाती है। आप माँ काली की पूजा कर रहे हो तो आपको नींबू की भेंट देनी चाहिए, आपको नींबू की भेंट देनी चाहिए। अगर आपकी कुल देवी है माँ काली, कई क्यों कईयों का किया होता है कि माँ काली जो है उनकी कुल देवी होती है तो आप नारियल की भेंट भी दे सकते हो, ये जरूरी नहीं है। माँ को प्रसन्न करना कोई मुश्किल नहीं है। माँ की जो शक्तियां हैं ये बात आपके ऊपर डिपेंड करती है कि आप उन शक्तियों को किस प्रकार की आदत डालते हो, सात्विक या तामसिक।
आप ये देखिए, अब शंकर भगवान है, शंकर भगवान जो है वो उनका स्वयं वो भूतनाथ भी है, लेकिन जो शिवलिंग जो है, शमशान में शिवलिंग है, उन्हें तांत्रिक लोग ही पूजते हैं। क्यों? क्योंकि वहां पर महादेव स्वयं वैराग्य रूप में है। और आप देखिए कि जब जो जो शिवलिंग है वो निराकार शक्ति है इस संसार की।
मंदिरों
इसी प्रकार से आपको भैरव की पूजा भी करनी पड़ती है और साथ में माँ काली की पूजा भी करनी पड़ती है। और हनुमान जी के माध्यम से अगर आप माँ काली की पूजा करते हो तो आपको सात्विक तरीके से ही पूजन कीजिए आप। आप और आप ये अब कईयों के मन में ये संदेह रहेगा, क्या अगर माँ काली कहते हैं कि जितनी भी दैविक शक्तियां हैं वहां पर हनुमान जी का वास होता है, क्या तामसिक शक्तियां क्या वहां भी हनुमान जी का? हाँ, हनुमान जी जो हैं माँ काली के प्रथम सेनापति हैं, आगे लाल रंग का पूर्ण रूप से झंडा लेकर चलते हैं और उसमें बीच में माँ काली है, उसके बाद पीछे भैरव बाबा हैं और खप्पर भरते हैं माँ का।
में
और जो चौसठ योगनियां हैं वो हाड मांस ये सारी चीजें जो है इनका सेवन करती हैं। तो ये मत मन में संदेह हटा दीजिए कि माँ काली को पूजना, हाँ ये जरूर होता है कि अगर आप सात्विक तरीके से पूज रहे हो तो सात्विक तरीके से ही पूजिए, तामसिकता का यूज मत कीजिए। तामसिकता का तंत्र दो प्रकार से होता है, तंत्र किसी के लिए मारा भी होता है लेकिन अच्छा कार्य भी तंत्र से हो सकता है। आप तंत्र को आप मारे तरीके से मत देखिए। जो तंत्र विद्या होती है वो कभी किसी का बुरा करने के लिए इस्तेमाल करते हैं, वो उनकी सोच होती है तुक्षण होती है, लेकिन तंत्र को अच्छाई के लिए भी यूज किया जाता है।
जन कल्याण।
माँ काली की शक्तियां जो हैं बुराई के लिए तो जो तांत्रिक लोग करते हैं, लेकिन अच्छाई के लिए भी आप माँ काली की शक्तियां जो हैं आप उनकी शक्तियों का इस्तेमाल कर सकते हो माँ अच्छाई के लिए। बुराई के लिए जो आदमी कर रहा है कार्रवाई, वो उसकी सोच है, उसकी मलिनता है। अब वो क्या कर रहा है, अगर आप माँ काली को अपना गुरु बना रहे हो तो गुरु बनाने के लिए सबसे पहले अपने अंदर शिष्टाचार रखना है, अपने अंदर बहुत ज्यादा विश्वास रखना है, माँ के प्रति आपकी जो भावना है वो अटूट होनी चाहिए। और एक बात यदि याद रखना कि जब माँ काली की जो शक्तियां जब शरीर पर आती हैं तो प्रचंड रूप में आती हैं, तीखे रूप में आती हैं, सौम्य रूप में नहीं आती हैं। चाहे आप उनको सात्विक तरीके से पूजन कर रहे हो या तामसिक तरीके से पूजन कर रहे हो, उनकी शक्तियां कभी सौम्य रूप से नहीं आती हैं, वो हमेशा प्रचंड रूप में ही आएंगी। क्योंकि मां काली की जो शक्ति है वो प्रचंड शत्रुओं का विनाश करने के लिए होती है और दुष्टों का विनाश करने के लिए। मान लो आप माँ काली को आपने अपना गुरु धारण किया है, अपने माँ काली के प्रति आपने अंदर से भाव प्रकट करे हैं, तो माँ काली की शक्ति उसी दिन से आपके ऊपर जो है उनकी कृपा जो है बरसने लग जाती है। इसमें कुछ भी विधान नहीं होता। आपने क्या करना है, एक काले रंग की चुनरी लेनी है, एक नारियल लेना है, उस पर तीन तिलक लगाने हैं।
काले रंग के। आपने क्या करना है, तीन तिलक लगाने हैं। दीपक की साइन से भी आप तिलक लगा सकते हो और माँ काली को, और एक पान लेना है। पान पे आपने पांच पेड़े लेने हैं, उसके ऊपर मोटी इलायची जो होती है उसके दाने रखने हैं पेड़ों के ऊपर, और माँ की शरण में जाना है। एक तेल का चौमुखा दीपक लगाना है और काले रंग के आसन पर आपने विराजमान हो जाना है। काले ही वस्त्र या काली चुनरी या काला कपड़ा आपने ओढ़ना है और अपनी माँ से विनय प्रार्थना करनी है कि हे करुणामयी माँ, मैं आपकी शरण में आना चाहता हूँ, मुझे अपना सानिध्य प्राप्त कराइए। हे मातेश्वरी, मुझे हमेशा ये सच्चाई की राह पर लेके चलिए कि मैं कभी किसी का विनाश ना करूं, कभी किसी का गलत कार्य ना करूं और आपकी शक्तियों का सही तरीके से मैं हमेशा ही इस्तेमाल करूं, सदमार्ग पर चलूं। जो लोग दुखी हैं, परेशान हैं, हे जगत जननी मैं आपकी शरण में हूं, अब मेरी लज्जा आपके हाथ में है। हे मातेश्वरी, एक माँ के चरणों में आपने तिलक लगा देना है और कुमकुम का लाल रंग का सिंदूर भी माँ के चरणों में लगाना है और आपने काले रंग का तिलक अपने इस इस उंगली से अपने मस्तक पर लगा लेना है। और माँ का जो मंत्र है, डेली अपने मंत्र का, जो मैं आपको मंत्र भी बताता हूं, ओम क्लीम कालकाय नमः, इस मंत्र के सवा पांच लाख जाप करने हैं आपने। उस सवा पांच लाख मंत्र के जाप का दशांश हवन भी करना होता है। इस मंत्र की जो माला है कंटिन्यू रखनी है आपने। माँ काली की भरपूर कृपा आपके ऊपर बरसेगी। और श्री बालाजी महाराज को आपने दो लड्डुओं का भोग भी लगाना है और श्री भैरव बाबा को गुलगुलों का भोग भी लगाना है। और ये देख लेना, ये दो शक्तियां हमेशा माता के साथ रहती हैं। आप ये मत सोचना कि, और इन्हीं शक्तियों से अनगिनत शक्तियां होती हैं और माँ के अंडर में तो बहुत सारी शक्तियां हैं, जैसे कि माता मदानन, समझ गए, माता मदाना होगी, माता मसानी हो गई, तो माँ की कृपा सबके ऊपर बरसती है। और अगर आप सही तरीके से याद रखना, इसमें गलती की कोई गुंजाइश नहीं है। आप तेज धार शक्ति को पूज रहे हो तो गलती की कोई गुंजाइश नहीं होती है। तो श्री बालाजी महाराज की कृपा आपके ऊपर सदैव बनी रहे और आप अपने कार्य में हमेशा सफल हो और माता रानी की भरपूर कृपा आपके ऊपर बरसती रहे। जय माता की।